Hello friends, welcome to my channel. तो मैं फिर से आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज फ्रेंड्स हम बनाएँगे magical dosa. तो जैसे आप रेगुलर डोसा बनाते हैं तो उसी तरीके से, पर उसमें कुछ चेंजेस करते हुए हमने इसे बहुत लाजवाब टेस्ट दिया है। तो आप ज़रूर अपने घर पे इसे ट्राई कीजिए, बिल्कुल टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। अगर एक बार आप इसे घर पर बनाओगे तो आपका मन बार बार बनाने को करेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक डोसे को ले लिया। इस प्रकार जो नॉर्मल डोसा हम बनाते हैं घर पे, उसी को इस प्रकार प्लेट में फैला देना है। अब मैं उसमें ऐड करूँगी पोटैटो की सब्ज़ी। जो हम डोसे के साथ खाते हैं वही पोटैटो की सब्ज़ी हमें ले लेनी है और उसे इस प्रकार से डोसे के ऊपर फैला देना है। अब मैं उसमें ऐड करूँगी वन चम्मच ऑनियन। तो इस प्रकार से कटा हुआ ऑनियन हमें इस प्रकार से फैला देना है सब्ज़ी के ऊपर। और उसी के बाद मैं उसमें ऐड करूँगी मायोनीज़। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने मायोनीज़ ऐड किया है। अब मैं उसे चम्मच की हेल्प से इस प्रकार सारी डोसे के ऊपर फैला दूँगी। तो हमारे घर में मायोनीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं इसे और थोड़ा सा ऐड कर लूँगी। और सारी साइड में मैं इसे फैला दूँगी इस प्रकार से। अब मैं ऐड करूँगी टोमेटो सॉस। तो टोमेटो सॉस भी आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तो उसे भी मैं इस प्रकार फैला दूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन पिंच चाट मसाला। तो यहाँ पे मैंने वन पिंच के करीब चाट मसाला ऐड किया है। उसी के साथ मैं ऐड करूँगी कोरिएंडर लीव्स। तो थोड़े से फ्रेश कोरिएंडर लीव्स मैंने इस पर ऐड कर दिए है। अब मैं ऐड करूँगी शेजवान चटनी। तो शेजवान चटनी भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब मैं डोसे को कर दूँगी फोल्ड और फोल्ड करते हुए मैं इसे रोल कर लूँगी फ्रेंड्स। तो आपको इसी प्रकार से इसे रोल करना है। तो यहाँ पे ये रोल करके रेडी हो चुका है। अब मैं इसे अपने पसंद से कट करूँगी। तो आप अपने पसंद के हिसाब से इसे कोई भी शेप में कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस प्रकार मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। तो यहाँ पे हमारा magical dosa बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है। तो अब मैं उसे डेकोरेट करूँगी। यहाँ पे मेरे पास कुछ चाइनीज़ सेव थी, तो उसके, उसको इस प्रकार ऊपर से डालते हुए मैं इसे डेकोरेट करूँगी। आप कोई भी सेव डाल के इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो लग रहा है ना बहुत टेस्टी। तो चलिए बिल्कुल बिना टाइम वेस्ट किए इसे आप अपने घर पर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.